दोस्तों, गुड़ लगभग हर किचन में पाया जाता है। ये कई मिठाइयाँ बनाने के काम में आता है तो कुछ लोग इसको सादा भी खाते हैं। दोस्तों, गुड़ सेहत के लिए जितना फायदेमंद है उतना चमत्कारिक भी है। आज की वीडियो में मैं आपको गुड़ से जुड़े हुए कुछ वो उपाय बताऊंगा जिनको आप करते ही तुरंत आपके जीवन में प्रभाव देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में गुड़ के कुछ ऐसे ही चमत्कारिक और असरदारी उपायों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले पैसों की कमी दूर करने का उपाय। दोस्तों, जो लोग लंबे समय से आर्थिक तंगी का शिकार हैं, वे यदि एक लाल कपड़े में गुड़ का एक टुकड़ा और एक रुपए का सिक्का डालकर माता लक्ष्मी के चरणों में रख दे, फिर माँ लक्ष्मी और इस पोटली की पूजा करके पैसे रखने की जगह पर कुछ समय के लिए रख दे तो उनकी सारी समस्या पैसों से संबंधित दूर हो जाएंगी। कर्ज और संपत्ति विवाद में भी निजात पाने में गुड़ बहुत उपयोगी है। दोस्तों, कर्ज से छुटकारा पाने के लिए मंगलवार को हनुमान जी को गुड़ या गुड़ से बनी मिठाई का भोग लगाएं। कुछ ही दिनों में जीवन से कर्ज समेत सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। संपत्ति विवाद से निपटने में भी ये उपाय बहुत मददगार साबित होगा और इसके अलावा ये आर्थिक उन्नति को भी बढ़ाता है। नौकरी के लिए दोस्तों, यदि तमाम समस्याओं के बाद भी नौकरी नहीं मिल पा रही है तो नौकरी के इंटरव्यू के लिए जाते समय गाय को गुड़ और रोटी खिलाएं। ऐसा करने से जरूर आपको सफलता मिलेगी। घर के झगड़े खत्म करने के उपाय। दोस्तों, घर में अक्सर झगड़े होते हैं। मंगलवार के दिन या फिर शनिवार के दिन सवा किलो गुड़ जमीन में गाड़ दें। ऐसा करने से घर में कलह खत्म होगी और लोगों का आपसी प्रेम बढ़ेगा। विवाह की रुकावटें दूर करने के उपाय। दोस्तों, ऐसे जातक जिनकी शादी में बार बार रुकावटें आ रही हैं, वे गुरुवार के दिन गाय को गुड़ और चना खिलाएं। ऐसा करने से उनकी शादी जल्द हो जाएगी। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ गुड़ से संबंधित ये सभी चमत्कारिक उपाय आपको अच्छे लगे होंगे और इनमें से कोई भी समस्या है तो आप अपनी समस्या इस तरह से दूर कर सकते हैं। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।